Welcome dear student, पर फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का राइज स्मार्ट के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ब्लड रिलेशन के कोडेड ब्लड रिलेशन क्वेश्चंस करेंगे और ये आपके एग्जामिनेशन में आपको दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं डियर। सो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो कि सीखना जरूरी है। सो अगर मैं ब्लड रिलेशन और कोडेड ब्लड रिलेशन की बात करूं तो सेकेंड से चुटकियों में आंसर आने चाहिए और वे तभी हो पाएंगे जब आप प्रॉपर प्रैक्टिस करेंगे डियर ऑल। तो स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का राइज स्मार्ट के इस, इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम अजय कुमार मिश्रा है और मुझे यहां पे पंद्रह प्लस सालों का अनुभव है जो कि मैं आपसे शेयर करने आया हूं डियर। सो जल्दी से तैयार हो जाइए डियर फटाफट से। तो सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और बेहतरीन ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस करते हैं। कोडेड ब्लड रिलेशन को हम कहेंगे और सेकंड्स में हमें आंसर देना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है डायग्राम बनाना और वो भी सेकंड्स में डायग्राम बनाना, और वो तभी होगा जब आप प्रॉपर प्रैक्टिस करेंगे डियर। जैसे यहां पर देखो जरा क्या लिखा है, मतलब हमें सिर्फ काम इस वाले स्टेटमेंट से है। यहां पर लिखा है S प्लस एच। प्लस का मतलब क्या है डियर? प्लस का मतलब है ब्रदर। इसका मतलब फर्स्ट पर्सन मतलब ई हमारा ब्रदर है एफ का। इसका मतलब यहां पे एस जो होगा वो ब्रदर होगा एच का। हंड्रेड परसेंट एस हमारा यहां पर ब्रदर होगा एच का। तो ये एस हो गया और ये एच हो गया। मैं कह रहा हूं एस हमारे एच का ब्रदर है, हंड्रेड परसेंट एस हमारा एच का भाई है। ये इंफॉर्मेशन हमारे पास है डियर पहले से। आगे बोल रहा है एच इंटू आई। इंटू का क्या मतलब है डियर? इंटू का मतलब है वाइफ। इसका मतलब यहां पे एच हमारी वाइफ है। किसकी वाइफ है? आई की वाइफ है। अगर एच आई की वाइफ है हंड्रेड परसेंट तो I H का पक्का हस्बैंड होगा। ये हस्बैंड वाइफ पक्के हो गए। और आगे आई प्लस जे लिखा है, प्लस का मतलब आगे अगेन ब्रदर, सो आई यहां पर भाई है, किसका भाई है? जे का भाई है। तो आई यहां पर जे का भाई है, डेफिनेट इंफॉर्मेशन है। जे का जेंडर यहां क्लियर नहीं है, बट ये क्लियर है कि आई हमारा जे का ब्रदर है, है ना। अब आपके पास इंफॉर्मेशन है एस एच का भाई है, एच आई की वाइफ है और आई जे का भाई है। अब यहां पे पूछ रहा how is S related to I, मतलब इस एस का रिश्ता इस आई से पूछा है, तो हंड्रेड परसेंट एस हमारे आई के हाँ, एक तरीके से वाइफ का भाई है, हंड्रेड परसेंट ब्रदर इन लॉ है, वाइफ का भाई है, बिल्कुल वाइफ का भाई है। यस, इस सवाल का सही जवाब सी ऑप्शन होना चाहिए। समझ में आया? सिंपल सा कनेक्शन हमको समझ में आया कि एस हमारे एच का भाई है और एच आई की वाइफ है। इसका मतलब आई पक्का एच का हस्बैंड होगा, तो आई की पत्नी एच का एस भाई है। सो एस हमारा आई का ब्रदर इन लॉ, मतलब आई की वाइफ का भाई है। समझ में आई बात? सो यस, क्वेश्चन नंबर वन का सही जवाब सी ऑप्शन। समझ में आया? सो, ऐसा ही क्वेश्चन का आंसर करना है डियर। जल्दी से बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या आएगा आंसर। ध्यान से देखिए, यहां भी आपको इस रिलेशन का डायग्राम बनाना है और सेकेंड्स में बनाना है। जैसे यहां एस इंटू जेड लिखा है, इंटू का मतलब होता है मदर, इसका मतलब एस हमारी मदर है जेड की, S is a mother of Z, confirm बात है। आगे एस हमारी जो है वो मां है, किसकी मां है? जेड की मां है। S is mother of Z, definite information. आगे Z माइनस W, माइनस का मतलब ब्रदर होता है, तो Z जो है 100% वो ब्रदर है। Z हमारा ब्रदर है, किसका ब्रदर है? W का। अगर Z W का भाई है, अगर Z W का भाई है तो पक्की बात है W कौन होगी उसकी? 100% भाई भी हो सकता है और बहन भी हो सकता है। यहां पर जो इंफॉर्मेशन हमारे पास है वो ये है कि S हमारे Z की मां है, Z W का भाई है। 100% माइनस का मतलब एक तरीके से भाई होता है। आगे बढ़ते हैं डियर, आगे माइनस का मतलब भाई, इसका मतलब Z हमारे W का भाई है। W डिवाइड J, डिवाइड का मतलब डॉटर, इसका मतलब W हमारी डेफिनेटली डॉटर है, किसकी डॉटर है? J की डॉटर है। अगर W J की डॉटर है, आप आप सोचिएगा डियर ध्यान से, अगर W J की डॉटर है, इसका मतलब एक सिंपल सी इंफॉर्मेशन, Z और W भाई बहन होंगे और S इन दोनों की मम्मी है, तो J इन दोनों के पापा लगेंगे। इसका मतलब पक्की बात है S J की वाइफ होगी 100% और J S का हस्बैंड होगा। So how is S related to J? J, yes, S जो है वो J का एक तरीके से वाइफ होगा। बिल्कुल इस सवाल का सही जवाब वाइफ, बिल्कुल हम लोग ए ऑप्शन के साथ जाएंगे। सो, ऐसे कोडेड ब्लड रिलेशन में आपको डायग्राम बनाना है और डायग्राम बन गया तो सेकंड्स में आंसर आएगा। जैसे एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं डियर, जैसे यहां पे ऑलरेडी ये रिलेशन दिया है, आपको इसका डायग्राम बनाना है, जल्दी से बनाइए। माइनस लिखा है पहले, माइनस का मतलब ब्रदर, इसका मतलब के जो है वो 100% ब्रदर है, किसका ब्रदर है? सर एल का ब्रदर है। आगे एल डिवाइड एम, डिवाइड का मतलब सिस्टर, तो एल हमारी सिस्टर है एम की, पक्की बात हो गई। एम प्लस एन, प्लस का मतलब हस्बैंड, तो एम हमारे हस्बैंड हो गए, किसके हस्बैंड हो गए? एन के हस्बैंड हो गए। अगर एम एन के हस्बैंड हैं तो एन उनकी वाइफ होगी, ये बात कंफर्म हो गई है ना, डेफिनेट इंफॉर्मेशन हो गई। इसका मतलब के, एल और एम तीनों आपस में भाई बहन लगेंगे और एम की पत्नी का नाम एन है। तो बताइए के एम का कौन होगा? 100% के एम का भाई होगा, बिल्कुल ब्रदर होगा। यस, इस सवाल का सही जवाब बी ऑप्शन, डेफिनेटली के एम का ब्रदर होगा और के एन का ब्रदर इन लॉ होगा। हमें हर एक बात का, हर एक क्वेश्चन का आंसर दे सके, दे सकते हैं, वो भी सेकंड्स में, है ना। चलिए अच्छा ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर चार जल्दी से बताइए, इसका भी डायग्राम बनाना है, सेकंड्स में बनाना है डियर। जैसे यहां पर O प्लस एन लिखा है, प्लस का मतलब क्या होता है डियर? प्लस का मतलब होता है एक तरीके से ब्रदर। सो O हमारा यहां पर कौन है? सर हंड्रेड परसेंट ब्रदर है। किसका ब्रदर है? एन का ब्रदर है। आगे एन डिवाइड एम, डिवाइड का मतलब सन, इसका मतलब एन जो है वो हंड्रेड परसेंट सन है। एन हमारा सन है, किसका सन है? एम का सन है, है ना। आगे एम माइनस एल, माइनस का मतलब हस्बैंड, सो एम हमारे हस्बैंड हो गए एल के, सो एल इनकी वाइफ हो जाएगी। ये दोनों के बीच में हस्बैंड और वाइफ का रिश्ता है कंफर्म, है ना। और यहां पर ओ जो था वो हंड्रेड परसेंट भाई था एन का, और एन हमारा बेटा था एम का। इसका मतलब ओ और एन भाई भाई हो गए, और एम इन दोनों की पापा और एल इन दोनों की मम्मी। तो how is O related to L? Hundred percent O L का सन होगा, हंड्रेड परसेंट बेटा होगा। बिल्कुल इस सवाल का सही जवाब D option, yes O L का बेटा होगा। समझ में आई बात? वेरी गुड, बहुत बढ़िया आइडिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच करते हैं, जल्दी से बताइए इस सवाल का सही जवाब। देखो हमें बस डायग्राम बनाना है, सेकंड्स में आंसर आएगा। आई प्लस जे लिखा है, प्लस का मतलब ब्रदर, सो आई हमारे कंफर्म ब्रदर हैं, किसके ब्रदर हैं? जे के ब्रदर हैं। आगे जे डिवाइड के, डिवाइड का मतलब सिस्टर, तो जे हमारी सिस्टर है के की, और के माइनस माइनस का मतलब एक तरीके से सन, तो के हमारा सन है, किसका सन है? एल का सन है। सो एल इन दोनों, इस इन सबके पापा भी हो सकते हैं और मम्मी भी हो सकती हैं। So how is J related to L? Yes, J L की डॉटर होगी, हंड्रेड परसेंट डॉटर। यस, इस सवाल का सही जवाब सी ऑप्शन। समझ में आया डियर? आसान क्वेश्चन होते हैं, प्रैक्टिस की जरूरत है डियर, है ना। चलो जल्दी से बताओ क्वेश्चन नंबर छह का सही उत्तर कौन सा ऑप्शन। यहां भी आपको सिर्फ डायग्राम ही बनाना है और सेकंड्स में आंसर आएगा। जैसे यहां पर S divide X divide X divide by Z, divide का मतलब होता है सिस्टर, तो यहां पे एक्स जो है वो सिस्टर है किसकी? जेड की। आगे जेड माइनस ए, माइनस का मतलब ब्रदर, तो जेड हमारे ब्रदर हो गए ए के। आगे ए इंटू वाई, इंटू का मतलब होता है मदर, तो ए हमारी यहां पर मदर है वाई की, वाई ए का बेटा भी हो सकता है और बेटी भी। तो बताइए एक्स वाई का कौन होगा? एक्स जो होगा वो वाई का कौन होगा? यस, एक तरीके से मैं कह सकता हूं मदर की सिस्टर होंगी। भाई देखो सिंपल सी बात समझ में आती है मुझे, यहां पर समझ में आता है कि एक्स हमारा सिस्टर है जेड का, जेड हमारा ब्रदर है, है ना, ए का, कंफर्म इंफॉर्मेशन है, और ए हमारी मां है, यस ए हमारी मां है वाई की, तो वाई की मदर मतलब ए का वो बहन है, एक्स बहन है, तो मदर, मदर की सिस्टर भी बोल सकते हैं या फिर मैटरनल आंट भी बोल सकते हैं, है ना। मदर की sister is the correct answer. Yes, इस सवाल का सही जवाब ए ऑप्शन। बड़ा प्यारा क्वेश्चन था डियर।
समझ में आया क्या? वेरी गुड, बहुत बढ़िया डियर। तो जल्दी से बताओ क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर कौन सा ऑप्शन होगा। सेकंड्स में आंसर दे सकते हो। जैसे यहां पर ए प्लस डी लिखा है, है ना डियर। अब प्लस का मतलब होता है सन, इसका मतलब कंफर्म बात है कि ए हमारा सन है। किसका सन है डियर? डी का सन है। ए हमारा डी का बेटा है तो डी ऊपर आएगा, ए डी का बेटा है। डी माइनस सी, माइनस का मतलब हस्बैंड, तो डी हमारे यहां पे हस्बैंड है सी के, तो सी उनकी वाइफ होंगी। ये बात कंफर्म है यहां पर, ये बात तो क्लियरिटी के साथ है। आगे सी इंटू बी, इंटू का मतलब होता है मदर, तो सी हमारी यहां पे मां है किसकी? बी की। अब अगर सी बी की मां है तो बी उनका बेटा भी हो सकता है और बेटी भी हो सकती है। इसका मतलब यह हुआ कि ये सी हमारी बी की मां है, है ना, और डी ए का हस्बैंड है, तो सी और डी हस्बैंड वाइफ हो गए। इसका मतलब ए और बी आपस में भाई बहन होंगे, तो ए बी का कौन होगा? यस, ए बी का भाई होगा। यस, इस सवाल का सही जवाब बी ऑप्शन। आप पक्के से ऐसे सारे क्वेश्चन कर सकते हैं डियर, सेकंड्स में आंसर बना सकते हैं, डायग्राम बनाना है बस सेकंड्स लगेंगे डियर उसके लिए, है ना। और इस क्वेश्चन का आंसर सभी के कमेंट बॉक्स में होना चाहिए। आई होप आपको क्लास बहुत शानदार लगी होगी। ऐसे ही अच्छे अच्छे कंसेप्ट अगर आप सीखना चाहते हैं तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए कि आपको कौन से टॉपिक का अब कौन से क्वेश्चन का सेट चाहिए जो कि आपके एग्जामिनेशन में आपकी प्रैक्टिस को एक तरीके से इंप्रूव कर देगा डियर। सो मैं रेगुलर बेसिस पर रोज सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पर जुड़ता हूं और शानदार मॉक टेस्ट की सीरीज चल रही है, दंगल चल रहा है, तो don't miss it dear all. I hope आप डेफिनेटली लाइफ में सफलता की तरफ बढ़ रहे हैं। बिल्कुल मेहनत कीजिए मेरे साथ। जितने भी reasoning के डाउट हैं रोज सुबह हम नौ बज के पंद्रह मिनट पर जुड़ते हैं और शानदार क्वेश्चंस करते हैं। So thank you dear all for watching my session. मिलते हैं आपसे एक शानदार सेशन में, आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you dear all.